हेलो एवरीवन, आप सभी का Rudra Nursing Express में हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक cardiac cycle होगा। कंप्लीट कॉन्सेप्ट मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा। मेरी वीडियो खासियत आपको यहाँ पे हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों में ही नोट्स दिए जाते हैं। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप सभी को हमारे नर्सिंग से रिलेटेड वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और जो भी व्यूअर्स इस वीडियो का पीडीएफ लेना चाहते हैं या डाउनलोड करना चाहते हैं, आप हमारे टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हैं। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे इसकी डेफिनेशन क्या होती है। The sequence of events that occur throughout a heart beat is known as the cardiac cycle. क्या कह रहा है कि जब हमारा हृदय धड़कता है तो उस दौरान जो भी इवेंट्स होते हैं, यानी कि क्रम वाइज, सीक्वेंस वाइज, ठीक है ना, एक के बाद एक जो भी घटनाएं घटती हैं, ठीक है, तो उस कंप्लीट प्रोसेस को हम क्या कहते हैं या कंप्लीट इवेंट्स को क्या कहते हैं हम लोग, cardiac cycle कहते हैं। क्लियर है? तो याद रखिएगा, दिल की धड़कन के दौरान होने वाली घटनाओं के क्रम को हम लोग क्या कहते हैं, हृदय चक्र कहते हैं, यानी कि cardiac cycle कहते हैं। क्लियर है? चलिए चलिए नेक्स्ट पॉइंट हमारा, one heart beat take point eight second to complete. याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक हृदय की धड़कन को कंप्लीट होने में कितना समय लगता है, पॉइंट एट सेकेंड का समय लगता है। ठीक, each heart beat consist of two major sequence. याद रखिएगा, यानी कि ये पॉइंट एट सेकेंड का, ठीक है, एक हार्ट बीट कंप्लीट होने में दो मेजर सीक्वेंस होते हैं यहाँ पे, याद रखिएगा। ठीक है, यानी कि एक के बाद एक जो है दो स्टेप्स होंगे। तो सबसे पहला हमारा क्या होगा, systole होगा, और दूसरा क्या होता है हमारा, diastole होगा। क्लियर है? चलिए अब हम समझते हैं कि systole और diastole क्या होता है। During a systole heart contracts and pump blood through arteries. क्या कह रहा है, याद रखिएगा, systole के दौरान क्या होता है, हमारा जो हृदय होता है वो कैसा हो जाता है, संकुचित हो जाता है, सिकुड़ जाता है। ठीक है, सिकुड़ने से क्या होगा कि जो भी हमारे हार्ट के अंदर जो ब्लड होगा वो आर्टरी के थ्रू शरीर के विभिन्न भागों में जो हमारे ऑर्गन्स हैं वहाँ तक पहुँचा दिए जाते हैं। ठीक है, तो इस कंडीशन को हम लोग क्या कहेंगे, systole कहते हैं। वहीं जस्ट इसका अपोजिट होता है diastole होता है। ठीक है, diastole के दौरान क्या होता है कि जो हमारा हृदय होता है वो कैसा होता है, शिथिल हो जाता है। ठीक है, relax की कंडीशन में होता है। तो उस कंडीशन में क्या होगा, हार्ट में जो है हमारा ब्लड भरने लग जाएगा। ठीक है, तो ये कंडीशन क्या कहलाती है आपकी, diastole कहलाती है। क्लियर है? जैसे कि आप ये फिगर में भी देख रहे हैं, देखिए ये क्या हमारा systole है, ये वाला फिगर क्या है हमारा systole है। तो systole में मैंने क्या बताया था, हमारा हृदय जो है देखिए यहाँ पे ये सिकुड़ रहा है, कॉन्स्ट्रक्ट हो रहा है। कॉन्स्ट्रक्ट होने के साथ साथ में आप देख भी रहे हैं कि जो ब्लड है वो आर्टरी के थ्रू जो है वो बाहर निकल रहा है।
है ना, जो हमारी आर्टरीज होती हैं, ठीक, उनके द्वारा जो है बाहर निकाल दिया जाता है, जो कि शरीर के विभिन्न अंगों तक पहुंचा दिया जाता है, ठीक। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, systole हो जाएगा। और वहीं अगर हम बात करते हैं डायस्टोलिक कंडीशन, देखिए यहाँ पे हार्ट बिल्कुल एकदम रिलैक्स कंडीशन में फूला हुआ है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, शरीर के विभिन्न अंगों से जो ब्लड है वो हमारे हृदय के अंदर कलेक्ट होता रहता है। जैसे कि आप फिगर में देख देखिए, ये भी ब्लड जा रहा है यहाँ से, ये जा रहा है, ये जा रहा है, superior vena cava, inferior vena cava, है ना, तो पूरा ब्लड क्या कलेक्ट करता है। चलिए अब हम देखेंगे कि cardiac cycle में कितने स्टेजेस होते हैं। तो याद रखिएगा यहाँ पे आपको तीन प्रकार के स्टेजेस देखने को मिलते हैं। सबसे पहला हमारा क्या होगा इवेंट, एट्रियल systole होगा, ठीक है, जिसमें हमारा एट्रियम जो है वो क्या होगा, कॉन्स्ट्रक्ट होगा, ठीक है, संकुचित होगा। नेक्स्ट है हमारा अगली जो स्टेप होगी हमारी वेंट्रिकुलर systole है, ठीक है। वेंट्रिकुलर systole में क्या होता है कि जो हमारा वेंट्रिकल है वो systole होगा, कॉन्स्ट्रक्ट करेगा, सिकुड़ेगा, ठीक है। चलिए तीसरा जो हमारा स्टेज रहेगी वो हमारी कंप्लीट cardiac diastole. आप देखिए यहाँ पे कंप्लीट आया है तो आप समझिए यहाँ पे कंप्लीट का मतलब क्या है, एट्रियम और वेंट्रिकुलर, यानी दोनों को ले लेना है आपको, और क्या कर देना है उसको diastole कर देना है, ठीक है। तो relaxation of atria and ventricles, ठीक है, तो ये किसमें होगा आपको कंप्लीट cardiac diastole में होगा, ठीक है। तो ये तीनों स्टेप्स हैं, सीक्वेंस वाइज सीक्वेंस होगा, ठीक, इनको हम आगे पीछे नहीं कर सकते हैं, राइट। चलिए तो सबसे पहले हम स्टेज देखेंगे एट्रियल systole, ठीक है। तो याद रखिएगा atrial systole stage complete in one point one second, ठीक है, यानी कि एट्रियल जो systole होता है इसको कंप्लीट होने में कितना समय लगता है, तो आपको याद रखिएगा पॉइंट वन सेकेंड का होता है, ठीक है। अब इस पॉइंट वन सेकेंड के दौरान देखिए क्या क्या घटनाएं घटती हैं, ठीक। तो superior vena cava and inferior vena cava transfer deoxygenated blood into right atrium, ठीक है। अब आप फिगर में ध्यान से देखिए, जो हमारा सुपीरियर वेना कावा है ये हमारी क्या है, सुपीरियर वेना कावा, और नीचे वाली क्या होती है हमारी इंफीरियर वेना कावा होती है, ठीक। ये काम क्या करती है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कलेक्ट करेगी और कहाँ देगी, आपके राइट एट्रियम में डाल देगी, क्लियर है, ठीक। एट द सेम टाइम, और उसी समय, किस समय, जिस जिस समय हमारा सुपीरियर वेना कावा और इंफीरियर वेना कावा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को राइट एट्रियम में डाल रहे थे, तो उसी समय क्या होगा कि आपकी जो फोर पल्मोनरी veins हैं, अब हम जानते हैं कि पल्मोनरी veins में कैसा ब्लड फ्लो होगा, आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्लो होगा, ठीक। उसी समय जो आपका पल्मोनरी veins है, ठीक है, तो ये क्या करेगा, ब्लड को जो है ऑक्सीजनेटेड ब्लड को ले जाता है और कहाँ छोड़ेगा, लेफ्ट एट्रियम में छोड़ेगा। देखिए एक ये हमारी पल्मोनरी वेन है, एक ये है, एक ये है और एक ये, तो ये कहाँ छोड़ेगा, आपके लेफ्ट एट्रियम में छोड़ेगा, राइट है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है the electrical impulse generate by S A nodes, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है कि जब हमारे लेफ्ट और राइट एट्रियम में ब्लड भर चुका है, ठीक, तो अब क्या होगा, हमारा जो यहाँ पे एसए नोड होता है ये क्या होगा, इलेक्ट्रिकल इम्पल्स को जनरेट करता है, जिसके फलस्वरूप क्या होता है कि जो दोनों एट्रियम है हमारे वो कैसे होंगे, संकुचित हो जाते हैं। कैसे हो जाएंगे हमारे, संकुचित हो जाएंगे, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हमारा द एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स, ठीक है। अब हमें मालूम है कि एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स कहाँ होंगे, आपके एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में होंगे, ठीक है, दोनों राइट एंड लेफ्ट, ठीक है। तो आपको मालूम होना चाहिए जो राइट साइड, अगर हम राइट साइड के वॉल्व की बात करते हैं तो वहाँ पे ट्राइकस्पिड वॉल्व होगा, ठीक है, और जो लेफ्ट होता है वो हमारा मिट्रल वॉल्व होगा, ठीक है। तो ये जो दोनों वॉल्व होते हैं वो कैसे हो जाते हैं, ओपन हो जाते हैं, खुल जाते हैं, क्योंकि प्रेशर ज़्यादा होता है एट्रियम में, ठीक है, ब्लड का वॉल्यूम ज़्यादा होता है वहाँ पे, तो ये ओपन हो जाते हैं हमारे दोनों वॉल्व्स, ठीक। चलिए नेक्स्ट हमारा स्टेज जो रहेगी, स्टेप रहेगा वेंट्रिकुलर systole, ठीक है। तो याद रखिएगा वेंट्रिकुलर systole को कंप्लीट होने में कितने सेकंड का टाइम लगता है, पॉइंट थ्री, ठीक है, जीरो पॉइंट थ्री सेकंड का समय लगता है। अब याद रखिए कि इस पॉइंट थ्री सेकंड में क्या क्या होगा। देखिए अब यहाँ पे पॉइंट थ्री सेकंड का समय लगता है, तो अब यहाँ पे जो हमारा एवी नोड है वो एक्टिवेट हो जाएगा, क्योंकि अब हम जानते हैं कि हमारा जो आ, ऐसे नोड था उसने क्या इलेक्ट्रिकल इम्पल्स को जनरेट किया। अब ये इलेक्ट्रिकल इम्पल्स जो है कहाँ ट्रांसफर होगा, आपके एवी नोड्स पे होगा, ठीक। एवी नोड से बंडल ऑफ हिज, फिर वहाँ से पुरकिंजे फाइबर से होते हुए सीधे पूरे हार्ट में विस्तारित हो जाता है, फैल जाता है, ठीक है। तो आपको याद रखिएगा यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो एवी नोड्स होते हैं, बंडल ऑफ हिज और पुरकिंजे फाइबर्स, इनका काम क्या होता है, हार्ट को कॉन्स्ट्रिक्ट करना, ठीक है। उनके जो ventricles होते हैं, दोनों जो ventricles होते हैं उनको संकुचित करना, ठीक है, सिकोड़ना, ठीक है। Both ventricle pumping the blood into the pulmonary artery and aorta. अब देखिए यहाँ पे क्या होगा कि आपके एवी नोड, ठीक, पुरकिंजे फाइबर और बंडल ऑफ हिज, इन तीनों ने क्या किया कि वेंट्रिकल को क्या कर दिया, कॉन्स्ट्रिक्ट कर दिया, उसको संकुचित कर दिया। अब स्वाभाविक बात है कि अगर हमारा संकुचित होगा तो जो ब्लड है वो कहाँ पे पंप होगा, एक तो आपका एओर्टा हो गया, देखिए यहाँ पे ध्यान से, ये क्या हो गया, ये तो हमारा हो गया एओर्टा हो गया ये, ठीक, और दूसरा क्या होगा हमारा पल्मोनरी आर्टरी होगा, क्लियर है। तो वहाँ पे जो है ये ब्लड को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, ठीक। Because the high pressure generated during a ventricular systole, ठीक है, वेंट्रिकुलर systole के दौरान क्या होता है, हाई प्रेशर जो है हमारा क्रिएट होता है, ठीक। द एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व क्लोजेस, तो इससे क्या होगा, जो हमारे एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व जो है यानी कि ट्राइकस्पिड जो मिट्रल वॉल्व है वो कैसे हो जाएंगे, क्लोज हो जाएंगे, ठीक है। और कौन से वॉल्व खुल जाएंगे, आपके एओर्टिक वॉल्व और पल्मोनरी आर्टरी के जो वॉल्व होते हैं वो खुल जाएंगे, ठीक है। चलिए लास्ट स्टेज है हमारी कंप्लीट cardiac diastole, ठीक है। अब मैंने आपको बताया था कंप्लीट cardiac diastole का मतलब क्या है। कंप्लीट का मतलब आप समझिए यहाँ पे एट्रियम और वेंट्रिकल, ठीक है, दोनों चीज़ें आप ले लोगे तो यहाँ पे दोनों जो चीज़ें हैं वो कैसी होंगी, अब diastole होंगी, ठीक है, यानी कि रिलैक्सेशन कंडीशन होगा। तो याद रखिएगा ये जो स्टेज है आपको कंप्लीट होने में कितना समय लेगा, जीरो पॉइंट फोर सेकेंड का समय लेता है। और इस सेकंड यानी कि इतने टाइम के दौरान देखिए क्या क्या होता है, After contraction of ventricles there is a complete cardiac diastole of point four second, ठीक है। आफ्टर कॉन्ट्रैक्शन कह रहा है कि निलय के संकुचन के बाद जो हमारे वेंट्रिकल है जब संकुचित होते हैं तो उसके बाद में क्या होता है कि 0.4 सेकंड का पूर्ण cardiac diastole होता है। इसका मतलब क्या है कि एक बार यानी कि 0.4 सेकंड के लिए, ठीक है, यानी कि निलय के संकुचन के बाद में 0.4 सेकंड के लिए हमारे एट्रियम और वेंट्रिकल दोनों कैसी कंडीशन में होंगे, Diastole की कंडीशन में होते हैं, ठीक है, रिलैक्सेशन कंडीशन में होते हैं, ठीक। अर्थात इसका मतलब क्या हुआ, जब atria और वेंट्रिकल शिथिल होते हैं, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, ठीक, ड्यूरिंग दिस टाइम, ठीक है। अब जब यहाँ पे देखिए पॉइंट फोर सेकंड के लिए हमारे एट्रियम और वेंट्रिकल दोनों ही जो है रिलैक्स कंडीशन में है, ठीक है, तो ये क्यों है, उसका रीज़न क्या है, ड्यूरिंग दिस टाइम यानी कि ये पॉइंट फोर सेकंड का जो टाइम होता है उस समय क्या होता है, हमारी जो मायोकार्डियम लेयर होती है, उसकी जो मसल्स होती हैं वो क्या रिकवरी करती है, ठीक, ready for next heart beat, यानी कि अगले हार्ट बीट के लिए अपने आप को रिकवर करेगी, अपने आप को तैयार करेगी, राइट। आशा करता हूँ कि टॉपिक आपको अच्छे तरह से समझ में आ गया होगा। टॉपिक कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, और इस वीडियो या टॉपिक से रिलेटेड जो भी आपकी इश्यूज या क्वेरी हो कृपया उन्हें कमेंट बॉक्स में ज़रूर छोड़ें। और जो व्यूअर्स अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लिया करें। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसे लाइक ज़रूर दें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो तब तक के लिए take care and bye bye, thank you so much.